नमस्कार साथियों, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि केंद्रीय विद्यालय में काउंसलर के इंटरव्यू में क्या पूछा जाता है। मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि केंद्रीय विद्यालय में काउंसलर की एक पोस्ट होती है और ये पोस्ट कॉन्ट्रैक्ट बेस पर होती है, एक सेशन के लिए होती है। इसलिए प्रत्येक वर्ष जब सेशन ख़त्म होने को होता है तो उस वक्त अर्थात फरवरी और मार्च के महीने में ही काउंसलर के अपॉइंटमेंट के लिए काउंसलर का इंटरव्यू होता है। और अगर आप भी केंद्रीय विद्यालय में काउंसलर होना चाहते हैं तो इसके लिए जो बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है that is masters in psychology and आपके पास गाइडेंस एंड काउंसलिंग का डिप्लोमा होना चाहिए। और कहीं-कहीं पे वो कहते हैं कि आपके पास एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। तो इसके बारे में मैं आपसे ये कहूँगा कि अगर आप फ्रेशर हैं तो चिंता मत करिए, अगर आपके पास कॉन्फिडेंस है तो आप इंटरव्यू के लिए जाएं। ऐसा कुछ नहीं होता है कि अगर आप फ्रेशर हैं तो आपको नहीं रखेंगे। बेसिकली वो आपको रखेंगे या नहीं रखेंगे ये बहुत डिपेंड करता है कि आपका इंटरव्यू कैसे होता है। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे कुछ ऐसे कॉमन क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाला हूं जो कि इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। मैं आपको बता दूं कि इसका कोई रूल तो नहीं होता है कि वो आपसे क्या पूछेंगे, उनके मन में जो आता है वो आपसे पूछ सकते हैं। और जब आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो वहाँ पर जो इंटरव्यूइंग टीम होती है उसमें स्कूल के प्रिंसिपल होते हैं, सीनियर टीचर होते हैं, या फिर कोई साइकोलॉजी बैकग्राउंड का पर्सन भी हो सकता है। जैसे कि कभी-कभी वो अपने आसपास के डिग्री कॉलेज से प्रोफेसर को बुला लेते हैं या उनके शहर में कोई साइकोलॉजिस्ट हो तो उनको बुला लेंगे। तो टीम में वहाँ पर आपके सामने तीन चार लोग होते हैं। तो आज मैं आपसे बात करने वाला हूं कि वो किस तरह से क्वेश्चन पूछते हैं। आप इस तरह के क्वेश्चन को समझिएगा, because जब हम फ्रेशर होते हैं तो नहीं पता होता है कि वो हमसे क्या पूछेंगे और हमें बड़ा कन्फ्यूजन होता है कि क्या होगा और क्या होगा। ये बात हमारे ऊपर बहुत हावी हो जाती है और फिर हम डरते हैं कि पता नहीं क्या होगा। और इंटरव्यू के टाइम पे बहुत ज़्यादा फियर होता है, डर होता है, वो फियर हमारे चेहरे पर भी आ जाता है। तो आज हम कुछ कॉमन क्वेश्चन के बारे में बात करने वाले हैं। क्वेश्चन को समझिए, इसके पॉसिबल आंसर्स क्या हो सकते हैं आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और आ, मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे क्वेश्चन जो डायरेक्टली होते हैं, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो कि सिचुएशन बेस्ड होते हैं, और कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो कि आपके साइकोलॉजी की जो स्टडी होती है उससे भी होते हैं। देखिए यहाँ पर जो मैंने पहला क्वेश्चन लिखा है बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, जिसमें कहा गया है why have you chosen to become a school counsellor. आपने स्कूल काउंसलर होने के लिए क्यों सोचा है।
ये कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं कि हम पोस्ट ग्रेजुएशन तक कभी सोचते ही नहीं कि आखिर हम काउंसलर होना क्यों चाहते हैं। बेसिकली मुझे कभी-कभी लगता है ना कि हमारे यहाँ पे हमारे एजुकेशन सिस्टम में कमी है कि हमें कभी कोई ये समझ नहीं देता है कि हम कोई काम क्यों करना चाहते हैं, हम बस डिग्रियाँ हासिल करते रहते हैं। तो ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। आप अगर स्कूल सिस्टम में काउंसलर के लिए जाते हैं, इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं, तो आपके पास आंसर होना चाहिए कि आप क्यों काउंसलर होना चाहते हैं। ये कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है। आपके पास एक बेहतरीन आंसर होना चाहिए, आंसर बनावटी नहीं होना चाहिए। सीधी बात है कि बनावटी होगा तो वो उतना ज़्यादा बेहतर नहीं होगा जितना कि जेन्युइन आंसर हो सकता है। तो अगर आपकी पर्सनैलिटी, आपके थॉट्स आप ऐसे हैं कि आप रियलिटी में काउंसलर होना चाहते हैं तो आपका आंसर बड़ा आसान हो सकता है। फिर भी अगर आपने अभी तक नहीं सोचा है कि आप क्यों स्कूल काउंसलर होना चाहते हैं, तो आज खुद से क्वेश्चन करिए और सोचिए कि आप काउंसलर क्यों होना चाहते हैं, ताकि अगर आप इंटरव्यू में जाएं तो आप एक अच्छा उत्तर दे सकें। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर है, a student reports being neglected और abused, what would you do. अगर, अ, कोई स्टूडेंट ऐसा रिपोर्ट किया जाता है जो निगलेक्टेड है या अब्यूज्ड है, तो आप क्या करेंगे? ये क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, ऐसे ही पूछा जाता है। तो इस क्वेश्चन के बारे में आपका क्या उत्तर होगा आप कमेंट करके बता सकते हैं। सोचिए, क्योंकि आपको ऐसे क्वेश्चंस को फेस करना होगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, a teacher reports that a student is consistently disruptive, है ना। कोई टीचर रिपोर्ट करता है कोई स्टूडेंट डिसरप्टिव है, how would you handle this, आप इसे कैसे हैंडल करेंगे? यानी आप स्कूल सिस्टम में जाना चाहते हैं तो आपके पास पहले से कुछ आइडियाज़ होने चाहिए कि आप सिचुएशंस को कैसे हैंडल करेंगे। अगर स्टूडेंट सही नहीं है, वो बिहेवियर सही से नहीं कर रहे हैं, क्लास में डिस्टर्बेंस क्रिएट करते हैं, तो आप क्या करेंगे? आपके पास रैंडमली आंसर होना चाहिए। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन जो यहाँ पर है, that is if a student reveals they are having suicidal thoughts और प्लान्स और has been self harming, what would you do. कई बार ऐसे स्कूल में केस आते हैं कि स्टूडेंट में सुसाइडल थॉट्स होते हैं और बच्चे बताते भी हैं कि सर आ, मैं बहुत परेशान हो गया हूँ और मुझे लगता है कि मैं सुसाइड कर लूँ, ऐसा होता है। तो आप क्या करेंगे, है ना, आपके पास इसके लिए आंसर होने चाहिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, a conflict develops between a student and a teacher, whose side would you take. Teacher और स्टूडेंट में कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, आप किसका पक्ष लेंगे, है ना, आपके पास आंसर होने चाहिए। और ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिसका उत्तर देते ही वो आपके बारे में समझ लेते हैं कि आप सच में कितने एक्सपीरियंस्ड हैं या फिर कितने एक्सपीरियंस्ड नहीं। एक्सपीरियंस्ड होने का मतलब केवल ये नहीं होता है कि आप किसी स्कूल में पहले से काउंसलर रह चुके हैं तो ही एक्सपीरियंस होता है। एक्सपीरियंस वाली बातें आपकी अपने पर्सनल लाइफ से भी तो आती हैं, आपकी अपनी अंडरस्टैंडिंग से भी तो आती हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस का आंसर देना आपके लिए बहुत ज़रूरी है और ऐसे उत्तर सोच समझ कर देना चाहिए।
अगला क्वेश्चन जो यहाँ पर है that is a student you are working with, आप किसी छात्र के साथ काम कर रहे हैं, इज रेसिस्टेंट टू काउंसलिंग, वो काउंसलिंग के लिए मना करता है, how would you resolve this. देखिए स्कूल सिस्टम में एक ये बहुत बड़ी बात होती है कि बच्चे मोस्टली कभी समझते ही नहीं है कि उन्हें काउंसलिंग की नीड है। बेसिकली ये जो एज होती है स्कूल एज, ये डेवलपमेंटल स्टेज होती है, तो बच्चों को ऐसा नहीं लगता है कि उन्हें कोई दिक्कत है, because वो तो अपनी तरह से ज़िंदगी को जीना चाहते हैं, है ना। बहुत ही कम बच्चे ऐसे होते हैं जो खुद से ये डिसाइड करें कि वो उन्हें कुछ खास करना है तो वो काउंसलर के पास जाएँ, वो नहीं आते हैं। तो अगर कोई स्टूडेंट रेसिस्ट कर रहा है काउंसलिंग की प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए तो क्या करेंगे? आपके पास आइडियाज़ होने चाहिए कि सिचुएशन ऐसी है कि सामने वाला तो आगे नहीं बढ़ रहा है, कुछ बताना ही नहीं चाहता है, बट उसके साथ बात करना ज़रूरी है because class teachers ने बोला है, है ना, या आपने खुद ही डिटेक्ट किया है किसी बच्चे को कोई इश्यू है बट बच्चा एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा है, तो कैसे आगे बढ़ोगे? ऐसे क्वेश्चंस के आंसर आपको पता होना चाहिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है seventh, describe how you would implement small group counselling guidance lessons. यहाँ पर देखा जाता है कि आप में क्वालिटी है कि नहीं, आप लीडरशिप कैसे कर पाएंगे, कैसे ग्रुप काउंसलिंग कर पाएंगे, कैसे गाइडेंस लेसन्स दे पाएंगे, तो आपके पास कुछ आइडियाज़ होने चाहिए। आप सोचिए और कमेंट करके बताइए कि इन क्वेश्चंस के लिए आपके आंसर क्या हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन लिखा है, would you be interested in heading any extra curricular activities, that is club adviser, है ना। स्कूल में बहुत सारे अलग अलग काम होते हैं तो वो काम भी कभी कभी हैंडल करने होते हैं, तो क्या आप करना चाहेंगे? तो सीधी बात है कि स्कूल सिस्टम में जा रहे हैं तो आपको सब कुछ करने को तैयार होना होता है, एटलीस्ट आंसर तो पॉजिटिव होना चाहिए ना। तो ऐसे भी आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, what is the difference between a therapist and school counsellor. Therapist और स्कूल काउंसलर में क्या डिफरेंस है, आप इसको भी सोचिए और कमेंट करके बताइए। तो फ्रेंड्स ये जो मैं अभी तक एक से लेके नाइन तक क्वेश्चन शेयर किया हूँ, ऐसे मल्टीपल क्वेश्चंस हो सकते हैं, वो आपसे बहुत कुछ पूछ सकते हैं। इवन आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में कुछ क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, अबाउट your family पूछ सकते हैं। They just want to know कि आपके पास बोलने का, बताने का एक्सपीरियंस क्या है, तो आपके पास ये सब चीज़ें होनी चाहिए। And they also may ask psychology based questions, आपसे पूछ सकते हैं जो डायरेक्टली साइकोलॉजी बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि what is classical conditioning, what is operant conditioning, है ना, सिगमंड फ्रायड की किसी पर्टिकुलर थ्योरी के बारे में पूछ सकते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपने ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन के दौरान पढ़ी होती हैं, वो उसके बारे में पूछ सकते हैं। तो आपके पास कुछ साइकोलॉजिकल नॉलेज आपको याद होनी चाहिए। इसके बाद यहाँ पर कुछ ऐसे सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चंस हैं जिनको पूछते हैं, because school में बहुत सारे केस होते रहते हैं, ख़ास तौर पे आज के टाइम पर। आज के टाइम पर बच्चे जब इंटरनेट की दुनिया में रहते हैं तो वो बहुत सारे ऐसे बिहेवियर होते हैं जो स्कूल में एक्सेप्टेड नहीं होते हैं। सिचुएशंस ऐसी आ जाती हैं अचानक से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, तो उस टाइम पे आप क्या करेंगे, इसलिए कुछ सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा है कि what would you do if, अगर आप क्या करेंगे अगर ऐसा होता है। जैसे क्या पहला पॉइंट यहाँ पर है, you suspected one of your students is being abused. आपको पता चलता है कि किसी छात्र को एब्यूज्ड किया जा रहा है तो आप क्या करेंगे, है ना। One of your students tells you they are being abused, अगर कोई छात्र आपको बताता है कि उसे अब्यूज किया गया है तो आप क्या करेंगे। A student request a teacher change because he or she doesn't like them, है ना। आ, कोई स्टूडेंट आपसे रिक्वेस्ट करता है कि उनके किसी पर्टिकुलर टीचर को वहाँ से चेंज कर दिया जाए तो आप क्या करेंगे। ऐसे भी क्वेश्चंस बच्चों के पास होते हैं, बिकॉज आप जब स्कूल में अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हैं कि students you come to me and you can tell me your problems, तो आपके पास आते हैं। जब वो आते हैं तो फिर वो कुछ भी कह सकते हैं। तो अगर कंडीशन ये है कि वो आपसे कहते हैं कि हमारे इस टीचर को चेंज कर दो तो आप क्या करेंगे, ठीक है ना। तो आपके पास इनके उत्तर होने चाहिए। इसके बाद एक पॉइंट और यहाँ पर लिखा हुआ है, आप parent request you to switch their child teacher. Parents आपसे रिक्वेस्ट करते हैं। A student request to be in the same lunch period as their friends, है ना। वो लंच पीरियड उस टाइम पे सेम होना चाहते हैं जब वो फ्रेंड्स उनके दूसरे फ्री होते हैं। You suspect one of your students is abusing drugs alcohol, अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जो कि अल्कोहल ड्रग्स ले रहा है तो आप क्या करेंगे। तो ऐसे चीज़ों के लिए आपके पास आंसर्स होने चाहिए। और इसके बाद ना जाने कितने सारे क्वेश्चंस होते हैं जो आपसे पूछ सकते हैं। और कभी-कभी ये होता है कि आपसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कभी-कभी ये होता है कि क्वेश्चन कम से कम पूछे जाते हैं। तो फाइनली आपसे कम पूछा जाए या ज़्यादा पूछा जाए, आपको पॉजिटिव और सही जो भी आपके एक्सपीरियंस के बेस पे चीज़ें हों वो बतानी चाहिए आपको। और ध्यान रखिएगा कि आप फ्रेशर हैं या एक्सपीरियंस्ड हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बेसिकली जब आप फ्रेशर होते हैं तो ये डर रहता है कि मुझे क्यों वो सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि जिनको एक्सपीरियंस है उनको करेंगे। तो ये सब नहीं सोचना है, आपको पॉजिटिव होके जाना है, अपना काम करना है। और जब आप मल्टीपल जगह जाएंगे तो उसके बाद एक्सपीरियंस हो ही जाता है कि आपको क्या-क्या आप बताना होता है, क्या-क्या वो पूछ सकते हैं, ठीक है ना। तो इन सारी चीज़ों के बारे में अपनी समझ को बढ़ाइएगा। आप मुझे भी कमेंट कर सकते हैं और भी चीज़ों में मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ। और अपनी नॉलेज को, अपनी स्किल्स को डेवलप करके आप अपने इस साइकोलॉजी के फील्ड में आगे बढ़ें, मेरी ये आपके साथ कामनाएं हैं। थैंक यू, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।